राम राम, नमस्कार। education system bihar में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार एस टी के बारे में। टी टी एस टी टी शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। तो जैसे कि आप लोग को पता भी होगा, सभी शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा ट्वीट का आयोजन होने वाला है और डेट भी आप लोग देख सकते हैं। तो ऐसे में आप लोग यह भी जानते हैं, छठे चरण के अभ्यर्थी बिहार शिक्षक बहाली छठे चरण के अभ्यर्थी द्वारा यह ट्वीट का आयोजन होने वाला है। तो ऐसे में जो सातवें चरण के अभ्यर्थी हैं, अर्थात बिहार एस टी टी के जो अभ्यर्थी हैं वो सातवें चरण में ही भाग लेंगे। तो ऐसे में क्या कर सकते हैं, आप लोग को यह भी भली भांति पता है कि छठे चरण का जो काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी हो जाती है तब तो रिक्तियों का रिकैलकुलेट हो जाता है और उसके बाद fresh Roster और रिकैलकुलेट के बारे में आप लोग को भली भांति पता भी होगा और बैकलॉग ऐड होंगे आगे के चरण में। तो ये सभी बातें हैं। तो आप लोग को इसके लिए चाहिए कि छठे चरण का काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी हो। तो ये सभी बातें हैं। तो आप लोग ऐसे में क्या कर सकते हैं, सातवें चरण के जो अभ्यर्थी हैं अर्थात बिहार एस टी टी के अभ्यर्थी हैं, तो वे लोग ये कर सकते हैं कि उस दिन आप लोग ये जानते हैं कि उन लोगों की संख्या काफ़ी अधिक है, अर्थात छठे चरण के अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी अधिक है। तो ऐसे में जो भी है ट्रेंड करेगा ही, अनुमान है ट्रेंड कर जाए तो ट्रेंड करता है। तो आप लोग ये बातें चुपके चुपके रख सकते हैं कि काउंसलिंग की प्रक्रिया तो पूरी हो ही और साथ साथ आप लोग रिजल्ट कार्ड की मांग कर सकते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं छठे चरण के बाद सातवें चरण की जो बहाली प्रक्रिया शुरू होगी तो उसमें सबसे पहले सर्टिफिकेट प्राप्त होना चाहिए। तो ये भी मेन है, उद्देश्य है। तो ये भी बात है। तो ऐसे में आप लोग उन बातों को रख सकते हैं कि प्रमाण पत्र के रूप में रिजल्ट कार्ड शीघ्र निर्गत किया जाए। तो ये बातें रख सकते हैं। काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी की जाए, छठे चरण की काउंसलिंग की प्रक्रिया। तो इससे सातवें चरण के अभ्यर्थी को भी फायदे होने वाले हैं और जल्द से जल्द निर्गत यदि होता है प्रमाण पत्र तो अच्छी खबर कही जा सकती है सातवें चरण के अभ्यर्थियों को। तो आप लोग यह भी जानते हैं कि बोर्ड द्वारा यह स्पष्ट कर दिया गया है कि परीक्षा में शामिल होने वाले सभी अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र के रूप में रिजल्ट कार्ड दिया जाएगा। तो यही बातें रखने हैं कि जितने भी परीक्षा में शामिल हुए हैं सभी को प्रमाण पत्र के रूप में रिजल्ट कार्ड दिया जाए, या फिर ऐसे कर रख सकते हैं कि इन बातों को कि प्रमाण पत्र के रूप में रिजल्ट कार्ड शीघ्र निर्गत किया जाए। और साथ साथ आप लोग यह भी रख सकते हैं कि छठे चरण का जो काउंसलिंग प्रक्रिया है शीघ्र पूरी की जाए। और आप लोग डेट जान भी चुके हैं कि काउंसलिंग का डेट जिसके बारे में पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं, तीन लेवल पर बात किए थे, तीन नियोजन इकाई में, अर्थात नगर निकाय, उसके बाद प्रखंड नियोजन इकाई, उसके बाद पंचायत नियोजन इकाई, इसमें बात कर चुके हैं। और डेट भी आप लोग को पता ही होगा, चौदह दिसंबर से शुरू है। पहला डेट है कि इसके बारे में बता चुके हैं पिछले वीडियो में छठे चरण का, जिसमें बताए हुए थे कि सोशल साइंस के बारे में बताए हुए थे, चौदह दिसंबर को शुरू है सिक्स टू एट के लिए। उसके बाद है गणित और विज्ञान और भाषा का है पंद्रह को है, और उसके बाद चौदह, पंद्रह और सोलह को है। तो ये बातें हैं पंचायत के लिए हैं। उसके बाद इसके बाद डेट आप लोग देख चुके हैं कि दिसंबर के अंतिम सप्ताह में ही समाप्त हो जाएगा ऐसे में।
तो यह अच्छी खबर होगी। तो काउंसलिंग की प्रक्रिया जल्द पूरी की जाए और साथ साथ रिकैलकुलेट की जाए। तो ये सभी बातें आप लोग रख सकते हैं कि रिक्तियों का रिकैलकुलेट करके और सातवें चरण जल्द से जल्द सातवें चरण का विज्ञापन जारी किया जाए, जनवरी तक किया जाए। तो ये सभी बातें आप लोग रख सकते हैं जिससे फ़ायदे ही होंगे। सबसे पहला उद्देश्य है कि आप लोग को प्रमाण पत्र के रूप में रिजल्ट कार्ड निर्गत हो जाए, तो यही उद्देश्य के साथ रखना है अपनी बातों को और ज़्यादा कुछ नहीं रखना है कि तो यदि ये हो जाते हैं तो उसके बाद आगे के स्टेप में होगा ये सभी बातें कि वही विज्ञापन जारी किए जाएँ, साथ में चरण का रिकैलकुलेट जल्द से जल्द किया जाए रिक्तियों को। तो तब तक के लिए आप लोग इंतज़ार कर सकते हैं कि छठे चरण का काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी होने तक इंतज़ार कर सकते हैं। तो ये सभी बातें हैं जो कि सातवें चरण के शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए हैं। और ये सभी बातें आप लोग ये भी देख सकते हैं नियुक्ति पत्र। हाँ, तो ये बात है कि काउंसलिंग की जब प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो इधर नियुक्ति पत्र का वितरण होगा और इधर की बात करें कि सातवां चरण शुरू कर दिया जाए, विज्ञापन जारी कर दिया जाए। तो ये सभी बातें हैं।